वेल्कम फ्रेंड्स कैसे हैं आप सबी आपकी एक और नई कलास जिसे आप कुछ भी समझें जीरो लेबल समझें या माश्टर कलास समझें ये एक ऐसी कलास है जो सब के लिए महत्तोपूर्ण है एक परकार से ऐसे समझें कि एक ऐसी चाकू है जिससे आप चाहें तो फल काटे चाहे तो सबजी काटें चाहे तो जो आपकी इच्छा वो काटें मतलब वैसे समझ सकते हैं ठीक ना देखिए समिकरण कई परकार के होते हैं एक गहात के समिकरण दो गहात के समिकरण तीन गहात के समिकरण तो आज हम बात करेंगे दुए गहात समिकरण यानि कि सिकन डिग में पूछे जाते हैं अगर कुछ हावाज हो गयरा में गड़बड़ी होगी तो कमेंट करिएगा चलिए सुरू करते हैं देखे पहला कुश्चन है एक स्कॉयर प्लस फाइप प्लस इसको हल कैसे करते हैं पहले मतलब समझेगा हमने आपको एक लाइब में इनके बारे में बत प्री अब इसमें अगर मैं बात करूं है आपको उत्तर आ गया देखे ध्यान दीजिएगा मैं एक ही टाइप में सब्ही सवाल बता दूगा बस आवाश थोड़ा से लग रहे हैं गड़ बढ़ है तो मैं सहीं और देता हूँ बिल्कुल हैरान नहीं होना है ठीक है ना सब कुछ क्लियर होगा बगल में थोड़ा पूजा पाठ हो रहा है इसलिए थोड़ा आवाज आ रही होगी तो देखिए पहले तो गुडांग याद करेंगी किसका X2 का X2 का है वन है इसमें इसका गुडांग क्या है फाइफ है और छे अकेले है इसका गुडांग से कोई मतलब नहीं है इतना किलियर हो गया दूफरे लाइन में हमें एक नया इकोईशन बनाएंगे वो कैसे बनता ध्यान दिजिएगा यह X2 के जो गुडांग है ना इससे गुडा करे ऐसे उतर जाएगा और यह प्लास X2 ऐसे उतर जाएगा कुल मिला करके जो नया इकोईशन बन रहा है वो भी उसी के बराबर आ रहा है कोई नया नहीं बना इसलिए हम उसी करेंगे देखिए नया भी बनता है अब यह अगर उसमें बात करें तो बनेगा देखिएगा तो अ पांच हो जाए जैसे चार में एक जोड़ा तो क्या हो गया पांच हो गया लेकिन चार का अगर एक में गुड़ा किया तो क्या हुआ चार हुआ नहीं आ रहा गुड़ा करने पे छे आना चाहिए अगर मैं जोड़ू तीन में दो तो पांच हो जाएगा तीन दो पांच और केवल पांच की जगा पे हमने इसको लिखा है बाकि जो यक्स है वो यह से पीछे लटका रहेगा यह प्लस का प्लस 6 का 6 इतना क्लियर है आप क्या करेंगे यक्स का स्क्वायर प्लस इसका गुड़ा करेंगे बाहर से ठीक, तोनों में बारी-बारी यक्स का गुड़ा इसमें करेंगे तो यह तीन यक्स और बीच में धन दो में करेंगे तो दो यक्स और प्लस 6 इतना क्लियर है अब इसमें दोनों में कॉमन लेंगे इसमें कॉमन लेंगे इसमें भी यक्स है, इसमें भी यक्स है है ना तो यक्स कामन हो जाएगा बचेगा यक्स धन्त्री और अगर आप ध्यान दें तो इन दोनों में नहीं कामन यक्स क्यूंकि इसमें यक्स है बट इसमें नहीं है लेकिन देखें इसमें दो है इसमें छे है दोनों में दो कामन हो सकता है कैसे कैसे देखें छे को हम लिख सकते हैं अगर कोश्ठक में लिखें तो तीन गुड़ा दो लिख सकते हैं तीन गुड़ा दो छे को तो भाई दो इसमें से निकाल लो एक दो इसमें से निकाल लेते हैं तो ये बीच में जो भी था प्लस ना ये प्लस ही रहेगा इसमें दो कामन ले लेंगे दोनों में से तो इसमें यक्स बचेगा और इसमें क्या बचेगा यह तीन बचेगा केले है ना क्लियर है आप कोई confuser नहीं होने चाहिए जो दो बार आया है उसको एक बार लिख लेते हैं एक्स प्लस 3 और जो common हुआ है उसको एक कोईश्टक में बंद कर देते हैं यह एक्स और यह प्लस 2 एक उत्तर तो आपका यह हो गया लेकिन अगर इसमें आपको मूल निकालना होता कि एक्स के दो मूल कौन कौन से है तो आप इसको एक एक को बारी बारी जीरो के बराबर कर देंगे तो यह एक्स का एक मूल आएगा माइनस 3 और एक आएगा माइनस 2 यह एक्स के 2 मूल हो जाएगे अगर यह नहीं समझ में आए नीचे का इसे हुआ कमेंट करिएगा आपको बता देंगे क्लियर है ना हाँ अब हम बात करते हैं जो पहला सवाल में आपने नहीं समझ पाया कि कैसे यह कुष्चन बदलता है कि नहीं बदलता है उसकी बात करते हैं दूसरे सवाल में ध्यान दिजिएगा इसी तरह का एक सवाल और कर लेते हैं फिर हम नया सवाल करेंगे ध्यान दीजिएगा पहला के बाद दूसरा सवाल अभी दिखाएँगे यह वाला पत जो है क्या करने पे आएगा यह गुडा करने पे आना चाहिए और जो इसका गुडान खहनी टोयाल ये जोडने पर आना चाहिए ठीक है? मतलब दो ऐसी गिंती बताईए जिसको गुडा करें तो 35 हो जाए और जोड़ें तो 12 हो जाए चल्दी से बताईए गुडा करें तो 35 आजाए और जोड़ें तो क्या हो जाए? 12 हो जाए देखिए गुड़ा करने 35 किसको किसको आएगा जैसे अगर 35 की बात करें तो वही एक के जगा आएगा भाई कब 7 बचे 35 और 7 पांच बारा एक हो जाएगा 7 एक हो जाएगा 5 तो मिल गया ना जो हम ढूंड रहे थे इसमें आसानी से मिल गया नहीं तो हर जगा आसानी से नहीं मिलता है देखिएगा जहां आसानी से नहीं मिलता वहां में पैसे करते हैं यह हो गया बारा यक्स यानि कि इसे हम लिख देंगे बारा की जगा पर 5 प्लस 5 किसकी जगा पर बारा की जगा पर 7 प्लस 5 यह यक्स था, यह ऐसे यक्स रहेगा, यह धान का धान, यह 35 का 35, इतना क्लियर, अब अंदर में गुड़ा करेंगे यक्स का पहले 7 में, फिर यक्स का गुड़ा 5 में, इसके पहले जो है उसको ऐसे लिख लेंगे बिना किफी छेर चाड़ के यह, यक्स का गुड़ा जब इस इसमें common होगा इसमें common होगा देखें इनमें दोनों में साथ है इसमें क्या साथ एक स्कॉयर है तो एक बात अगर आप ध्यान दें तो यक्स दोनों में है एक्स दोनों में नहीं है तो इसमें यक्स कामन हो जाएगा तो यक्स धन क्या बचेगा साथ बचेगा और इसमें प्ल तो इनों में नहीं है उसको जोड़के लिख देंगे एनि एक्स फ्लस ये 5 इतना समझ में आ गया ना तो ये हो गया आपका एक्स फ्लस 5 और एक्स फ्लस 7 अगर दो मूल निकालेंगे इसको 0 के बराबर करेंगे तो एक्स बराबर माइनस 7 और मानस 5 आएगा कैसे आएगा यदि यक्स भान, 7 बराबर 0 करेंगे, तो यक्स बराबर 7 उधर जाएगा यह बराबर की उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा उसी तरह से आप 5 वाला कर लेंगे फो भी माइनस है जाएगा तो यह तो था भैобщ सिंपल सा सवाल लेकिन अगर कुछ गड़बड होने लगे तो कैसे? जैसे ये सवाल है, ये कैसे होगा? बड़ी आफ़त का बात है इसमें भी वह ऐसे करते हैं आठ का दो में गुड़ा करें कितना होगा? सोला, अब आपको लिखने तो दो है लेकिन इसको सोला समझ के चलना है बड़ सोला लिखना नहीं हो आपके ना ना गड़बड हो जाएगा तो गुड़ा करने पर क्या है? आठ उना सोला, गुड़ा करने पर सोला आए जोडने पर आए दस कोई ऐसी दो गिंती बताइए जिसको गुड़ा करें तो सोला है जोडने पर दस आए तो चार का चार में गुड़ा करेंगे सोला हो जाएगा लेकिन चार का अगर चार में जोड़ेंगे तो आठ आएगा दस नहीं आएगा इसका मतलब चार-चार नहीं होगा क्या होगा? जल्दी से कमेंट करें क्या होगा देखिए यह हो सकता है आठ गुड़ा दो अगर आठ में आप दो जोडेंगे तो दस भी हो जाएगा इसका मतलब मिल गया आठ और दो हो जाएगा तो आठ दो कहां लिखेंगे इस दस की जगा पे उसके पहले का वो ऐसे लिख लेंगे जो भी जैसे है वो ऐसे बीना किसी बदलाव के इसको उताल लिया यह प्लस ऐसे लिख दिया 10 की जगह पर बदलेंगे 8 धन 2 X जो बगल में है वो ऐसे ही छिपा रहेगा बस लिख दिये अंदर मैं X का गुड़ा कर लेते हैं तो यह हो जाएगा 8X square प्लस यह 8X प्लस 2X प्लस 2 clear? इसमें दोने में common ले लो इसमें दोने में common ले लो भाई उत्तर आगया आपका देखें इसमें 8 V है X V है इसमें भी 8 है और X है यानि कि हमारा common 8X हो जाएगा इसमें X बचेगा धान इसमें क्या बचेगा? एक बचेगा कुछ लोग को बड़ी आफ़त होती है कि भाई यह common कैसे ले लिया? common का मतलब होता है भाग करना यानि हमने इसमें से 8X common लिया ना तो जब 8X स्कॉायर से हमने 8X common लिया इसमें क्या गुजरी होगी आई आपको दिखाते हैं यह इसमें क्या गुजरी मैं आपको दिखाता हूँ देखी common का मतलब यह होता है इसको भाग करना इसको मैं आपको और सरल तरीके से बता दूँ इस पॉइंट को समझेगा हम 8X स्कॉायर को लिख सकते हैं 8 गुड़ा यक्स गुड़ा यक्स लिख सकते हैं और नीचे 8X जो है उसको 8 गुड़ा यक्स लिख सकते हैं अब अगर हम इसको 8 से 8 और यक्स से यक्स कार्ट दें तो कोई बुराई नहीं आप लोग जानते हैं क्या बचा केवल X बचा न वहीं तो मैंने यहां यक्स लिखा था दूसरा 1 कैसे आया देखी इसमें से भी जब हमने 8X कामन लिया तो 1 आया था कैसे आया देखी गौर करिएगा एक एक पॉइंट समझना है इसलिए इसको जीरो लेबल की मैद कहते हैं यहां से स्क्वाइर हटा देना है अब सिंपल में आप देखी अगर कहीं 4 बटा 4 होता का आप काट के एक लिख देते न तो वैसे 8X को 8X कार देंगे तेगा जाएगा और इसलिए मैंने यहां बेक लिख दिया अब आप समझ गया होंगे अगर नहीं समझें तो थोड़ा सा वीडियो को पीछे करके फिर से देखें एक बार नहीं दो बार हजार बार देखें लेकिन वीडियो को डाउनलोड कता ही ना करें अगर आप डाउनलोड करेंगे तो डाउनलोड करने को आप्शन हम ब्लाप कर देंगे फिर आप कभी वीटी टाउनलोड नहीं कर पाएंगे यूटूब पे ठीक है ना तो इसलिए वीडियो को डाउनलोड ना करें अंलाइन ही देखें अब 2x इसमें से common होगा क्या होगा दोनों में 2 है तो दो लिख देते हैं भाई सभी का नंबर आना चाहिए फिर आठ यक्स और यह धन दो है ना इनको एक में मिला देते हैं इनका मिलंकरा देते हैं तो यह दो हो जाते हैं इस तरह से यह आपका दो आगया गुड़न खट करने पर अगर मूल निकालेंगे तो यदी क्या होगा मैंने यदी लिखा है यक्स धन बराबर 0 तो यक्स कमान माइनस 1 आएगा और यदी 8 यक्स धन 2 बराबर 0 करेंगे तो यक्स कमान माइनस 2 बटा 8 कटेगा माइनस 1 बटा 4 आएगा माइनस एक बटा चार अगर दो मूल निकालने को कहेगा तो यह आपके माइनस वन और माइनस एक बटा चार दो मूल होंगे अगर केवल गुड़नखंड करने को कहा जाएगा समी करण का तो यह आपका गुड़नखंड का सही उत्तर हो गया दोनों समझ गए ना इसका मतलब क्या है इसका दोनों का जब गुड़ा करेंगे तो यह आ जाएगा समझ गए ना जैसे गुड़नखंड में आप मैं आपको बता दूं अच्छी तरीके से इसको आप लोग स्क्रिंसार्ट ले लिजिए जल्दी से हो गया वीडियो को पीछे करके फि अट को हम लिख सकते हैं क्या अच्प करने चाह्छा Yuri's घुमार के का तो यह कोड़ा करेंगे तो फिर वहीं उपर वाला आ यह पाँचे प्लस 6 अगर हैंjach देंगे इनों का खुड़ा करने प्या जाएगा कैसे जाए इसे इनको सबको गुड़ा करने पर यह आ जाता है उम्मिद करते हैं आप समझ गये होंगे अगर नहीं समझ पाए तो कमेंट करिएगा हम आपको जरूर बताएंगे फिर से बताएंगे बार बार बताएंगे हजार बार बताएंगे ठीक है न तो बिल्कुल परिसान नहीं होना है बस आपको कमेंट करना है अगर नहीं समझ पाए तो जरूर कमेंट करें देखिए आपने तीन सवाल समझ लिए न तो आज के लिए बास इतना ही उम्मिद करते हैं अगर आप समझ गये तो इस वीडियो को भीने नहीं देना है बस आपको एक काम करना है वीडियो को जादा से जादा अपने दोस्तों में सेर करना है गड़ सिखाने की आपको संपूर्ड गारंटी वीडियो का डिस्क्रेप्शन चेक करिएगा नया सीडूल अपडेट कर दिया गया है और आपकी हर एक कलास उसीडूल के अनुसार होगी जिनमित्रों की कलास उसीडूल के अनुसार में जो चल रही है उसमें नहीं आ रही है उनको लग रहा कि हमारी ये कलास होनी चाहिए और अलग से तो वो हमें कमेंट करेंगे हम उनको बताएंगे आप लोग WhatsApp नमबर बिल्कुल ना लें जो भी आपके मन में बाते हैं उनको आप कमेंट करें एक बार ध्यान दें अब से यानि की 8 मार्च के पहले यानि की 7 मार्च से लगभग में आपके सबसे पहले YouTube के कमेंट का उतर दिया जाएगा WhatsApp का response जो है बाद में दिया जाएगा ओधेश सर को हमने बता दिया है सबसे पहले अब वो YouTube के कमेंट कर जबाब देंगे बस सबसे पहले YouTube का कमेंट दूफरा नमबर पे इमेल का जबाब तीफरा नमबर पे WhatsApp तो अगर आप सब जबाब चाहते हैं जल्दी से तुरन तो WhatsApp नमबर पे नमेसेज करिएगा केबल YouTube में कमेंट करिए वीडियो को बार बार देखिए समझ ये वहीं पे आपको सब कुछ बताया जाएगा लिंक भी आपको कमेंट बाक्स में कमेंट कर दी जाएगी ठीक है ना WhatsApp अब चलता नहीं है अगर 10-20,000 लोगों के मैसेज आ जाते हैं तो दिन भर वो डिलीट ही करते रहते हैं हाएंगो होता फों चलता नहीं समझ रहे ना तो आप लोग अब WhatsApp पे मैसेज कता ही नहीं करेंगे लेकिन हाँ एक बात और बता दें अगर आप PDF फाइल और आप पाना चाहते हैं और पी जनकारी के लिए आप विजिट कर सकते हैं आपकी अपनी official website www.stity.com इस पर विजिट करके आप अपनी सारे मन के सुझाओं को बोल सकते हैं अपनी दिल की बातों को share कर सकते हैं और PDF फाइल टेक्स फाइल और प्राप्त कर सकते हैं ठीक है ना और और भी अने सब्जेक्ट के लिए जैसे हिंदी अंग्रेजी प्रयावरारबाल विकास मनुफिज्यान के लिए अनेकरडमी पर आवसे फोलो कर लें डिस्क्रेप्शन में लिंक दी गई है मैथ आसान है और PBRS Study Group चैनल को अवसे सब्सक्राइब कर लें अगर आप कोई सुझायत करना चाहते है या फिर आपको कमेंट करना नहीं आता है तो अभी आप इस नंबर पर मैसेज करेंगे वाटसब पर या फिर फोन कॉल करेंगे अगर आपको कमेंट करना नहीं आता ताब लेकिन अगर आपको कमेंट करना आता है तो आप कमेंट करेंगे जब तक ये लाइप चल रहा है तब तक आप लोग कमेंट करें या ना करें क्योंकि इसका जबाब भी जल्दी से आपको नहीं मिल पाएगा लेकिन जब ये live जैसे खतम हो जाएगा वैसे आपको जबाद दिया जाएगा ये problem थोड़ी दिन के लिए है जल्दी ही ये दूर हो जाएगी उसके बाद live के समय भी आपको तुरंद response दिया जाएगा ठीक है न? हमारा system थोड़ा से करबर चल रहा है वो जल्दी सही हो जाएगा फिर आपको live का भी जब आप तुरंद मिलेगा ठीक है न? तो मित्रों उम्मीद करते हैं आप सारी बाते हमारी समझ चुके होंगे तो आज के लिए बस इतना ही मैरा चुक मारे दुमनसी फिर से मिलूँगा आप से एक नई क्लास में एक नई उम्मीद के साथ तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत थैंक्यू आपका अपना PBRS भी सेर करिए सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए सब कुछ सहयोग करेंगे तो हम आपके साथ हैं